हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी? गाइस, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो, इस टाइम मेरे पास है Redmi का Note 11 डिवाइस, जिसके अंदर मैं Super Live Wallpapers को यूज कर रहा हूँ, लेकिन गाइस मैं आपको बता दू कि मेरा जो डिवाइस है, वो Super Live Wallpapers को सपोर्ट नहीं करता है, फिर भी मेरा जो थीम स्टोर है, उसके अंदर मैंने Super Live Wallpapers को इनेबल कर रखा है, और मैं सारे Super Live Wallpapers यूज कर पार हूँ, आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो, तो गैस, आज किस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ, कि अगर आपके पास कोई भी शोमी वाला डिवाइस है, जैसे कि Redmi, Poco और Mi, तो उसके अंदर आप Super Live Wallpapers को कैसी यूज कर सकते हो, वो भी आलवी जोन डिस्पले के साथ जैसे कि मैं यूज कर पा रहा हूँ, अगर गैस, आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगे, तो मारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जुरूर कर लीजेगा, तो गैस, चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ हमारी आज किस वीडियो को, और छोटा सा आपको इंट्रो दिखाता हूँ इस Live Wallpapers का, अब गाइस, जैसे कि आप सभी इपने स्क्रीन पे देख सकते हूँ, मुझे मेरे Theme Store के अंदर कोई भी Super Live Wallpaper का उप्शन देखने के लिए नहीं मिलता, ये देखिए, मैंने मेरा Theme Store ओपन कर रखा है, Wallpapers के अंदर कोई भी Super Live Wallpaper का उप्शन नहीं है, तो गाइस, चलिए मैं आपको बता देता हूँ, कि आप अपनी किसी भी Show Me device में Super Live Wallpaper को कैसे इनेबल कर सकते हो, तो गाइस, अपनी डिवाइस में Super Live Wallpaper को इंस्टॉल करने के लिए, सबसे पहले आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, जहांपर आपको कुछ इस परकार का एक एप देखने के लिए मिलगा, Wallpaper Pack, गाइस, सिंपली आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाके इसको डाउनलोड कर लेना है, डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपली इस वाली अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, जैसे कि आप सुपली इस वाली अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर रहा हूँ, device को simply reboot कर रहा हूँ तो guys जब तक मेरा device reboot होता है मैं थोड़ा wait करता हूँ और आपको बताता हूँ मेरा device reboot होने के बाद कि अब आपको आगे क्या करना होगा तो guys जैसे कि आप सभी अपनी screen पे देख सकते हो मेरा device simply reboot हो चुक है अब हम आपको simply theme application open करके दिखा देता हूँ कि मुझे super live wallpaper देखने के लिए मिले है या फिर नहीं तो चलिए मैं सबसे पहले profile में चलता हूँ wallpapers में चलता हूँ और जैसे कि आप सभी अपनी screen पे देख सकते हैं अब मुझे super live wallpapers का यहाँ पे option देखने के लिए मिलता है मुझे simply उसे यहाँ से download पे click करके download कर लेना है जैसे कि आप सभी अपनी screen पे देख सकते हो यह वाली application डाउनलोड होनी start हो चुकी है यह देखिए आपको जो भी super live wallpaper इंस्टॉल करना हो आप यहाँ से simply install करके उसे use कर सकते हो जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ यह देखिए download हो गया मैंने simply इसको install कर लिया आपको कुछ इस परकार का screen देखने के लिए मिलेगा तो आपको simply से install कर लेना है मैं आपको थोड़ा install करके भी दिखा देता हूँ तो guys जैसे कि आपसे भी अपनी screen पर देख सकते हो जो super live wallpaper है Mars वाला वो मेरे device में successfully install हो चुका है अब मैं simply इसको open करके आपको apply करके भी दिखा देता हूँ जैसे कि आपसे भी अपनी screen पर देख सकते हो मैं यहाँ पर जाके जो view है वो भी select कर सकता हूँ और यहाँ पर जाके simply से apply भी कर सकता हूँ यह देखे guys always on display के साथ में यह कितना अच्छा लगता है और successfully work भी करता है guys अगर आपको आज की हमारी यह वीडियो अच्छी लगे हो और आपके device में भी super live wallpaper वरकिंग हो तो आप हमारे इस वीडियो को एक like और हमारे YouTube चैनल को subscribe जुरूर कर दे तक कि मुझे आपके लिए ऐसी motivation मिलती रहे बाकि guys अगर आपको भी किसी topic पे वीडियो चाहिए अपने topic पे तो मुझे नीचे topic कमेंट करके जुरूर बताएं हम आपके बताएं topic पे वीडियो बनाने की कोशी जुरूर करूँगा तो guys चलिए मिलते हम हमारे किसी next वीडियो में तब तक टाटा बाई बार और YouTube चैनल को subscribe और वीडियो को like करना मत भूलिएगा तो चलिए मिलते हमारे किसी next वीडियो में में प्याम को Park अीडियो में रभावपे एम सिर्के बता आपके छिए ठाने की के पालो पूलिए एमारे करता चिएए